हाय गाइस, मैं हूं Swati and welcome to my channel. आज का हमारा टॉपिक है future perfect tense. Future perfect tense start करने से पहले मैं अपने व्यूअर्स को एक इन्फॉर्मेशन देना चाहती हूँ। कुछ लोगों के मेरे पास कमेंट आए थे और अभी तक उनको Past Perfect Tense और पास्ट इंडेफिनिट टेंस में थोड़ी बहुत कन्फ्यूज़न है, तो उनको ये बता दूं कि उनकी कन्फ्यूज़न को दूर करने के लिए जब ये सारे टेंसेस हम ख़त्म कर लेंगे उसके बाद एक क्लास लाऊंगी जिसमें past indefinite tense, past perfect tense, present perfect tense, इन तीनों की कन्फ्यूज़न को दूर किया जाएगा। कुछ सेंटेंसेस ऐसे लेके आऊँगी जिससे आपको पता चल जाएगा कि पास्ट इंडेफिनिट टेंस और Past Perfect Tense में बेसिकली क्या डिफरेंस होता है। लेकिन उस वीडियो को लाने से पहले बेटर ये रहेगा कि हम सारे टेंसेस फिनिश कर लें, उनको सही से समझ लें। उसके बाद जितने भी कंफ्यूजन होंगे मैं अपने लास्ट सेशन में लेके आऊँगी। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए आज की क्लास हम शुरू करते हैं। और फ्रेंड्स, अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे बने रेड कलर के सब्सक्राइब बटन पे क्लिक करके अभी मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए और साथ ही बने बेल आइकन पे क्लिक करके सिलेक्ट फॉर ऑल करें ताकि आपको फ्यूचर में अपलोड होने वाले सारे वीडियोस की नोटिफिकेशन टाइमली मिल जाया करें। और अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती है तो इसको लाइक ज़रूर करें, अपने रिलेटिव्स और नियर डियर के संग इसको शेयर ज़रूर करें। तो चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास। और आज का टॉपिक है future perfect tense. Future perfect tense जैसा कि नाम से समझ में आ रहा होगा, इसमें जो सेंटेंसेस होते हैं वो फ्यूचर के बारे में होते हैं। तो समझ लेते हैं इसका शाब्दिक परिचय। वाक्यों के अंत में चुका होगा, चुकी होगी और चुके होंगे आता है। जैसे कि मैं काम कर चुका होऊंगा, वह पढ़ाई कर चुका होगा, वे लोग जा चुके होंगे। ये कुछ सेंटेंसेस हैं जो futureperfecttense में आते हैं। तो फ्रेंड्स, futureperfecttense की जो ऑक्सिलरी होती है वो होती है विल हैव। विल हैव या शैल हैव, लेकिन यहाँ पर हम बात करेंगे केवल विल हैव की, क्योंकि spoken english में हम आजकल केवल विल हैव का यूज़ करते हैं। शैल हैव ऑब्सलीट हो गया है। शैल हैव का यूज़ अब spoken english में लगभग ना के बराबर किया जाता है। Futureperfecttense का पॉजिटिव सिंटैक्स होता है subject plus will have plus verb three plus object. इस सिंटैक्स की हेल्प से चलिए कुछ सेंटेंस बना लेते हैं। पहला सेंटेंस है, वह उससे मदद की याचना कर चुका होगा। वह उससे मदद की याचना कर चुका होगा। मदद की याचना को कहेंगे pleaded for help. Pleaded for help या plead for help. Pleaded plead की थर्ड फॉर्म होती है। सेंटेंस है, he will have pleaded with him for help. He will have pleaded with him for help. Pleaded के संग प्रीपोजिशन लगाएंगे विद, तो सेंटेंस होगा he will have pleaded with him for help. Next sentence is, वह कबाड़ वाले को बुला चुका होगा। वह कबाड़ वाले को बुला चुका होगा। कबाड़ वाले को क्या कहते हैं? जंक मॉन्गर।
जंक मॉन्गर, कबाड़ वाला, जंक मॉन्गर। सेंटेंस हो जाएगा he will have called junk monger, he will have called junk monger, he will have called junk monger. यहाँ पर जो आपको न्यू वर्ड मिला that is junk monger. Future perfect tense का नेगेटिव सिंटैक्स हो जाएगा subject plus will plus not plus have plus verb three plus object. Will have जो इसकी ऑक्सिलरी है उसके बीच में हम नॉट लगाते हैं, विल के जस्ट बाद हम नॉट को प्लेस करेंगे। तो सिंटैक्स आपने देखा, subject plus will not have plus verb three plus object. आइए कुछ सेंटेंसेस बना लेते हैं नेगेटिव। वह सुड़सुड़ नहीं कर चुका होगा, वह सुड़सुड़ नहीं कर चुका होगा। जब जुकाम हो जाता है, कोल्ड हो जाता है, कॉफ हो जाता है, तो सुड़सुड़ करते हैं ना, स्निफ इन स्निफ आउट, तो उसको कहते हैं सुड़सुड़ करना। इंग्लिश हो जाएगी स्निफ और थर्ड फॉर्म होती है स्निफ की स्निफ्ड। सेंटेंस हो जाएगा he will not have sniffed, he will not have sniffed, he will not have sniffed. Friends, मैं जो ये तीन तीन बार या चार चार बार सेंटेंस रिपीट करती हूँ उसका पर्पज़ यही होता है कि आपको सुनने के बाद वो सेंटेंसेस, वो वर्ड्स याद हो जाया करें, आप भी उसको उसी तरह से बोलने की प्रैक्टिस किया करें। तो जितनी बार मैं बोलती हूँ आप भी कोशिश किया करिए, उससे ज़्यादा टाइम रिपीट किया करिए। नेक्स्ट सेंटेंस है तुम उसे नहीं डांट चुके होगे, तुम उसे नहीं डांट चुके होगे। डांटने को कहते हैं स्कोल्ड, I think आपको पता होगा, डांटने को कहते हैं स्कोल्ड। थर्ड फॉर्म होती है स्कोल्ड की, स्कोल्डेड। सेंटेंस होगा you will not have scolded him, you will not have scolded him, you will not have scolded him. अब बात करते हैं इंटेरोगेटिव सेंटेंसेस की। इंटेरोगेटिव सेंटेंसेस बनाने के लिए इससे पहले हमने ऑक्सिलरी को सेंटेंस की स्टार्टिंग में लगाया था। यहाँ पर ऑक्सिलरी है will have, तो विल लगेगा सब्जेक्ट से पहले और हैव लगेगा सब्जेक्ट के बाद। और अगर नेगेटिव सेंटेंस है तो हमेशा हैव को नॉट के बाद लगाएंगे। तो समझ लेते हैं interrogative syntax. Will plus subject plus have plus verb three plus object. और अगर इंट्रोगेटिव सेंटेंस नेगेटिव भी है तो will plus subject plus not plus have plus verb three plus object. तो देखा ना आपने, नॉट हमेशा सब्जेक्ट के बाद लगेगा और will have में विल सबसे पहले लगेगा और हैव को हम हमेशा नॉट के बाद में रखते हैं। तो आइए बनाते हैं कुछ सेंटेंसेस। सेंटेंस है, क्या वह सड़क पर लड़खड़ा चुका होगा? क्या वह सड़क पर लड़खड़ा चुका होगा? लड़खड़ाने को इंग्लिश में कहते हैं स्टैगर। स्टैगर और स्टैगर की थर्ड फॉर्म होती है स्टैगर्ड। सेंटेंस होगा will he have staggered on the road, will he have staggered on the road, will he have staggered on the road. Next sentence is क्या वह कठपुतली का नाच देख चुका होगा? क्या वह कठपुतली का नाच देख चुका होगा? कठपुतली को कहते हैं पपेट और कठपुतली का नाच कहलाता है पपेट शो। सेंटेंस हो जाएगा will he have watched the puppet show, will he have watched the puppet show.
पपेट शो, कठपुतली का नाच, देख चुका होगा वॉच्ड। डबल इंटेरोगेटिव सिंटेक्स हो जाएगा W H word plus will plus subject plus have plus verb three plus object. और अगर नेगेटिव भी है तो सिंटेक्स होगा W H word plus subject plus not plus have plus verb three plus object. तो इस सिंटेक्स की हेल्प से कुछ सेंटेंस बनाते हैं। पहला सेंटेंस है, उसे चक्कर क्यों आ चुके होंगे? उसे चक्कर क्यों आ चुके होंगे? चक्कर आना फील गिडी। चक्कर आने को इंग्लिश में कहते हैं feel giddy. Why will he have felt giddy? Why will he have felt giddy? Why will he have felt giddy? उसे चक्कर क्यों आ चुके होंगे? नेक्स्ट सेंटेंस इज, तुम उसे अपनी राशि क्यों बता चुके होगे? तुम उसे अपनी राशि क्यों बता चुके होगे? राशि को कहते हैं ज़ोडिएक साइन। सेंटेंस होगा, Why will you have told him your zodiac sign? Why will you have told him your zodiac sign? Why will you have told him your zodiac sign? Zodiac sign अपनी राशि। वह अपने चेहरे पर छपाके क्यों नहीं मार चुका होगा? वह अपने चेहरे पर छपाके क्यों नहीं मार चुका होगा? छपाके मारना, पानी के छपाके मारना means splash. Why will he not have splashed on his face? Why will he not have splashed on his face? Why will he not have splashed on his face? Splashed छपाके मारना। तो फ्रेंड्स, ये थे futureperfecttense के कुछ सेंटेंसेस और आपके लिए डेली की तरह new vocabulary words. I hope इनसे आपको बेनिफिट हो रहा होगा। और जितने भी वोकेबलरी वर्ड्स मैं आपको डेली की क्लास में देती हूँ, आप उनकी बहुत अच्छे से प्रैक्टिस कर रहे होंगे। और जैसा मैंने आपसे कहा था कि सारे वर्ड्स के आपको कुछ ना कुछ नए नए सेंटेंस बनाने हैं और उनको बोलने की प्रैक्टिस करनी है, आप वो भी फॉलो कर रहे होंगे। तो फ्रेंड्स, आज की क्लास यहीं ओवर करती हूँ। आपके सजेशंस का मुझको वेट रहेगा। और आज की क्लास आपको कैसी लगी मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताइए। और फ्रेंड्स, मुझे मोटिवेट करने के लिए प्लीज़ लाइक बटन को प्रेस करके वीडियो को लाइक ज़रूर करिए। और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो रेड कलर के सब्सक्राइब बटन पे क्लिक करके अभी चैनल को सब्सक्राइब करिए और साथ ही बने बेल आइकन पे क्लिक करके सिलेक्ट फॉर ऑल करिए ताकि सारे वीडियोस जो भी मैं फ्यूचर में अपलोड करूं उनके नोटिफिकेशन आपको टाइमली मिल सके। Thank you, thanks for watching.